जै स्री राम प्रेमी भक्तों, सोते भक्त ये गलती मत करना वरना जिन्दगी भर पच्ता होगें। भक्तों ये संतों का कहना बिल्कुल सच है के सोते समय जादातर लोग गलतिया करते ही हैं। क्या गलतिया करते ही वह है ये सबसे बड़ी गलती करते ही के सोते समय इंसान को उस वक्त उस परमपिता प्रमात्मा को याद करना चाहिए जिसने ये मनस्षरीर दिया है। लेकिन ज्यादा तर लोग अपने संसार के कारियों में जो सारा दिन कारिय हुआ है बस उसी में उलजे रहते हैं। और उसी में उलजे रहने के साथ उन्ही कारियों को याद करते करते सो जाते हैं। तो स्वपन में भी सब कुछ वही चलता रहता है। लेकिन संत समझाते हैं कि सोते समय अपने को निर्विचार करके और ऐसी अवस्ता में सोना चाहिए जैसे आदमी मरा हुआ होता है। क्योंकि ऐसी अवस्ता में अगर आप सोएंगे, आपको स्वपन जो दिन भर कारिय किया हुए नहीं दिखाई देंगे। और आपको परमात्मा से जो भी कुछ प्राप्त होना होगा रात के समय सोते समय वह स्वपन के द्वारा आपको प्राप्त हो सकता है। अगर आप उस समय प्रमात्मा को याद करके सोएं तो आपको कभी पस्ताना नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये संतों की बाणी है, के सोती समय अपने सेनकर्च में, अपने सारे कामों से नर्वित होकर के खाना पीना खा करके, हाथ पेर धो करके सोएं, और एकाग्र चित होकर के उस प्रम्पिता परमात्मा को याद करे कहें परमात्मा तुने मुझे मन सरीर दिया इसमें मुझे अच्छा सरीर के साथ साथ मन बुद्धे दी सोचने के लिए मन है निर्णे करने के लिए बुद्धी है और सारी इंद्रियां जो हैं वो सांसारी कारिय करने के लिए ही तो मैं कितना सुक्रियादा करूं में तुझे और तनमन धन से मन करम बचन से जो भी मैंने कारिय किया है मैं सब कुछ तुझे ही अरपन करता हूँ क्योंकि वैसे तो कहते हैं न कि तेरा तुझको अर्पन क्या लागे मेरा तो आप एकांचितो करके और प्रमात्मा को तन्मन धन से मन करम बचन से सब कुछ अर्पन करें और यह गलती कभी ना करें कि खाना पीना खाया और आलस आया और सोगे यह सबसे बड़ी गलती है क्योंकि सुभह उठते समय और साम को सोते समय उस परमात्मा का धन्यवाद जरूर करना चाहिए उसको कूटी कूटी नमन करना चाहिए अगर आप यह गलती करते हैं तो वास्तम में आपको इस जीवन में तो पस्ताना पड़ेगा ही लेकिन आने वाले अगले जनमों में भी आपको पस्ताना ही पड़ेगा क्योंकि इसने ये जो नर्तन देह है यह बड़ी मुश्किल से खुसामद से हमें प्राप्त हुई है और हमने पता नहीं क्या-क्या भोगा है और आगे भोगेंगे तो अगर हम सोते समय और प्राते उठते समय यह गलती ना दुराएं कि परमात्मा को याद ना करें उसका चिंतन ना करें चिंतन करते करते सोईंगे हम तो वास्तम में ही हमें नीद भी अच्छी आएगी और स्वपन भी अच्छा आएगा और निशित समय भी अपना रखना चाहिए कि हमें इतने घंटे सोना है तो उतने घंटे हम सोएं और उसके बाद में हम अपने समय पर उठें और भगवान का चिंतन करें तो भक्तो अगर आपने यह गलती नहीं की तो वास्तम में आपका जीवन सफल होगा आपको कभी पस्ताना नहीं पड़ेगा अब हम अपनी बादी को भी स्राम देते हैं जै स्री राम